इस बार भी हम देख सकते हैं कि लोकसभा चुनावों में आप कंटेस्ट करेंगे, क्योंकि पंजाब की भलाई की आप हमेशा बात करते हैं। आप कहते हैं कि पंजाब के लिए ही आप सियासत में आए हैं।
<laughs> देखिए, अगर कॉन्टेस्ट ही करना होता तो मैं छह साल की राज्यसभा क्यों छोड़ता?
हम्म।
नवजोत जी, मेरा जो मकसद है, मेरा मंसूबा है, मेरा पंजाब के साथ इश्क है, वो ग्रास रूट्स पे रह के उस ताकत को हासिल करना है जो पंजाब के लोगों की जिंदगी बेहतरी में तब्दील कर सके।
हम्म।
I rate people and their ability in how they change people's lives, how they make a difference. जो कल से आज बेहतर है उसे स्वीकारेंगे सब, लेकिन जो बद से बदतर होता चला जा रहा है उसके लिए कहते हैं एस्केलेटिंग कंसर्न। चिंतन, यथार्थ के धरातल पे खड़े होके ये कहना पड़ेगा कि पंजाब के पॉलिटिशियंस ने बिजनेस किया है, पंजाब के पॉलिटिशियंस ने पब्लिक वेलफेयर नहीं, वोट बैंक पॉलिटिक्स की है। अपने निजी स्वार्थों की पूर्ति में एक ऐसा खूबसूरत सिस्टम डिवाइस किया है, fool proof, a cast iron case of how corruption is mastered. Punjab के रिसोर्सेज उनकी निजी जेब में जाते हैं, पॉइंट वन परसेंट भी नहीं है वो, पचास सौ फैमिलीज होंगी, और निन्यानवे परसेंट लोग जो हैं वो कर्जे के बोझ के तले दबे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
उसका कारण सरकार कर्जों पे चल रही है।
जी। हम्म।
एक दिन में सौ करोड़ रुपए का कर्जा लिया जा रहा है, नंबर एक।
शैरी पाजी, लेकिन सरकार तो ये कह रही है कि ये कर्जा हमें विरासत में मिला। और दूसरा सवाल साथ ही साथ मैं पूछ लेती हूं, अब क्योंकि आप भी एक सियासतदान हैं तो देखिए इसमें कोई दो राय नहीं है, आप अगर पंजाब को समझते हैं और मेरे ख्याल से सियासत में भी आप इसीलिए आए कि आप पंजाब की भलाई कर सकें, तो चुनाव लड़ने में कोई गुरेज भी नहीं है।
अच्छा, तो
सर, दोनों सवालों का जवाब।
जी, पहली बात, अगर वो कहते हैं कि कर्जा हमें विरासत में मिला तो फिर बदलाव काहे का है? फिर इलेक्शन में आप चीखें क्यों मारते थे? हजार रुपए हम औरतों को दे देंगे, हम लोगों की जिंदगी बदल देंगे, माफिया खत्म कर देंगे, नौकरियां दे देंगे, हम पीपीएस रद्द कर देंगे, हम, अम, अ, कम से कम नहीं तो पच्चीस से तीस हजार करोड़ रुपए की इनकम जनरेट करेंगे जो सेंटर की स्कीम्स में डाल के साठ हजार करोड़ हो जाएगी। केजरीवाल साहब का अपना बयान है, कहो मैं चलवा दूंगा, कि पहले दिन मेरी जेब में बीस हजार करोड़ रुपए माइनिंग से होंगे और चौंतीस हजार करोड़ रुपए बजट के सेविंग्स में से होंगे।
हम्म।
उन चौवन हजार करोड़ में से चौवन करोड़ रुपए नहीं आए, दो करोड़ रुपए माइनिंग से आए हैं और बजट की सेविंग से कुछ नहीं आया।
हम्म। हम्म।
देखिए, इस बार इन लोगों ने इस्तेकबाल किया है कि जो कर्जा सेंटर की सरकार जितनी असिस्टेंस देती है उसके बावजूद जो कर्जा कांग्रेस की सरकार में बीस हजार करोड़ रुपए साल था, इन्होंने पहले साल इकतीस हजार करोड़ रुपया लिया, उसके बाद पैंतीस हजार करोड़ रुपया लिया अगले साल, टोटल सतासठ हजार करोड़ दो साल का।
जी। हम्म।
और इस बजट में इन्होंने इस्तेकबाल किया है, ये माने हैं कि अगले साल करीब अठतीस से चालीस हजार करोड़ रुपया कर्जा लेंगे।
हम्म। हम्म।
तो जो मैक्सिमम कर्जा कांग्रेस की सरकार ने पांच साल में एक लाख करोड़ चढ़ाया था, ये दो लाख चढ़ा देंगे पांच साल में।
बिल्कुल।
तो बदलाव छुनछुने का हुआ क्या?
आ, एक सवाल और है मेरा आपसे। देखिए, अगर इस बार के बजट की हम बात करें तो हेल्थ सेक्टर के लिए पांच करोड़ का बजट है, एजुकेशन के लिए सोलह लेकिन यहां पर पंजाबी यूनिवर्सिटी जो पटियाला वाली है उसके लिए कुछ नहीं दिया है। हालांकि इसको लेकर हंगामा खूब हुआ था। तेरह करोड़ स्पेशली खेती किसानों के लिए दिया गया है और कहा यह जा रहा है कि चालीस हजार नई नौकरियां इस साल आएंगी।
देखिए, वो हिटलर का एक गोबल्स होता था मिनिस्टर, प्रोपेगेंडा मशीन चलाता था, वो कहता था एक झूठ को सौ बार बोलो ना तो झूठ सत्य हो जाता है।
हम्म।
तेरह हजार करोड़ रुपया कैप्टन अमरिंदर सिंह के टाइम पे भी यही बजट था एग्रीकल्चर में। क्या है वो? दस हजार करोड़ रुपया सब्सिडी में चला जाता है, तीन हजार के करीब करोड़ रुपया जो है वो तनख्वाहों में चला जाता है। तो बचा क्या? सौ, दो सौ, तीन सौ। क्या गंजी नहाएगी और क्या वो निचोड़ेगी? नंबर एक। नंबर दो, ये अपने मोहल्ला क्लिनिक्स की बात करते हैं। देखिए, मोहल्ला क्लिनिक्स की बात मैं आपको सुनाता हूं।
जी।
इन्होंने कहा है कि हमारे मोहल्ला क्लिनिक्स में एक करोड़ सात लाख लोगों का इलाज हुआ है और उस पर खर्चा पता कितना हुआ है नवजोत जी?
हम्म। जी।
जिससे एक पैरासिटामोल टैबलेट की कीमत ज्यादा है।
हम्म।
धिक्कार है, मैं कहता हूं लानत है तुम्हारी ये जो इकोनॉमिक्स है ना, मुझे समझ नहीं आई। फिर कहते हैं हमने नौ हजार नौ हजार प्रोफेसर्स को नौकरी दे दी है, आठ हजार रिटायर हो गए, पकड़ लो पूंछ।
हम्म।
तीसरी चीज जो आप इसकी बात करते हैं ना, स्कूल्स की बात करते हैं, ये प्रोफेसर की बात भी मैं उसी उसी सिलसिले में कर रहा हूं। तो स्कूलों में कोई यूनिफॉर्मिटी नहीं है। स्कूल्स ऑफ एमिनेंस हैं, ब्रिलियंस हैं, स्कूल्स ऑफ हैप्पीनेस हैं, स्कूल्स पता नहीं किस तरीके की इन्होंने वो छोड़ी है।
हम्म।
ना तो कोई यूनिफॉर्मिटी है और ना ही क्वालिटी एजुकेशन है।
हम्म। हम्म।
डिग्रियां हैं लेकिन नौकरियां नहीं हैं।
पर स्कूलों का मॉडल तो दिल्ली से लेकर गए ना, स्कूलों का मॉडल।
आप इस बात का तो दिल्ली में तो दिल्ली दिल्ली मॉडल किस बना पे काम करता है?
हम्म।
चौंतीस हजार करोड़ रुपया सेंटर की सरकार खर्चा करती है।
हम्म।
एनडीएमसी पे नौ हजार करोड़ रुपए, नौ हज़ार करोड़ रुपए पुलिस पे, तीन हज़ार करोड़ रुपए यूनिवर्सिटीज को जाता है। कहाँ कहाँ पैसे जाते हैं? यहाँ पाँच पैसे नहीं, यहाँ सौ करोड़ रुपया रोज कर्जा लिया जाता है।
हम्म।
एक बिजली की बात है जो ये कहते हैं, और फाइनेंस कमीशन ने उसकी इतनी क्रिटिसिज्म की है।
हम्म।
इन्होंने किसी को कहा था कि जब हम आपको गरीबों को बिजली फ्री देंगे तो वो कर्जा लेके देंगे।
हम्म। हम्म।
पीएसपीसीएल के पास तनख्वाहें नहीं है देने को, गिरवी रख दिया है इन लोगों ने पंजाब।
हम्म।
क्यों? क्योंकि अपनी वोट बैंक पॉलिटिक्स, पंजाब ਜਾਵੇ ਢੱਠੇ ਖੂਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਡਾ वोट बैंक पॉलिटिक्स चलता रहे। मैं आपको गरीब की बात करता हूं, मनरेगा डिमांड ड्रिवन प्रोग्राम है, वो इंश्योर करता है कि गरीब को सौ दिन की साल में दिहाड़ी मिलेगी।
हम्म।
ये बातें करते हैं गरीब की, पैंतीस दिन की दिहाड़ी नहीं दे सके ये, इनकी पल्ले से कुछ नहीं जाना था।
हम्म।
Not even thirty five days. Agriculture का बजट जो आपने बताया है, क्या इनको लोगों ने वोट इसलिए डाले थे कि प्रिंसिपलों की चेकिंग करें, हॉस्पिटलों में जाके गद्दे देखें या कानून बनाएं?
हम्म।
क्या इन्होंने कोई ऐसा कानून बनाया है, पॉलिसी ऑफ प्रोडक्टिविटी बनाई है? I believe in policy driven politics. Policy के लिए बजटरी एलोकेशन चाहिए।
हम्म।
ਪੱਲੇ ਨਹੀਂ ਧੇਲਾ ਕਰਦੀ ਮੇਲਾ ਮੇਲਾ। जो स्टेट के रिसोर्सेज हैं, ये प्लानिंग कमीशन कहता है पांच हजार करोड़ रुपया रेत से आएगा, तीस से चालीस हजार करोड़ रुपया शराब से आएगा।
हम्म।
तमिलनाडु पैंतालीस हजार करोड़ रुपए कमाता है, शराब की खपत आधी है, आधी है हमसे, डबल है हमारी।
हम्म। हम्म।
मैं हक में नहीं, लेकिन क्यों एक्साइज की पांच हजार करोड़ रुपए की चोरी हो?
हम्म।
भगवंत मान इनसे बड़ा डाकू कोई दुनिया में पैदा नहीं हुआ।
हम्म।
दिखने में कुछ और हैं ये कुछ। स्किम्ड मिल्क।
शैरी बाजी, आप और आप और भगवंत मान तो एक समय में बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे और जहां तक हमने सुना है वो तो आपकी बहुत तारीफ भी करते हैं, लेकिन आज ऐसा क्या हुआ कि तलखियां बढ़ गई?
हाँ जी, मैं कहता हूं मैं सबका दोस्त हूं। मैं कहता हूं, मैं कहता हूं वो तारीफ इसलिए करता है कि मेरी किसी बात का जवाब नहीं है।
हम्म।
आज वो मैनेजर इन चीफ है माफिया का। ये कह के आए थे कि माफिया खत्म कर देंगे, ये कह के आए थे रेत की कॉरपोरेशन खत्म करके गरीब को दो हजार रुपए ट्रॉली देंगे। उस टाइम पे तीन सैकड़ा ट्रॉली गरीब को चरणजीत चन्नी की सरकार में तीन हजार की मिलती थी, तीन सैकड़ा, आज बाईस हजार, बाईस हजार की तीन सैकड़ा ट्रॉली है। जो लोग मोनोपोलाइज करते थे केबल को, आज उनसे हफ्ते लिए जाते हैं, महीने लिए जाते हैं।
हम्म।
जमीनों का कब्जा छुड़ाने के लिए जस्टिस कुलदीप सिंह ने एक रिपोर्ट बनाई थी, लाइसेंस दिया है चीफ मिनिस्टर को। मैंने अपने चीफ मिनिस्टर को वो यूं पकड़ाई थी, उसका मैं हेड था। मैंने कहा जी आपने भी तीन सौ एकड़ जमीन दबाई हुई है, मेरा बस नहीं चलता, लेकिन कार्रवाई तो मैं आप पे भी करता।
हम्म।
इसको, इसको किसने रोका है?
हम्म।
The man is running a mafia today.
hmm.
ये किस बना पे कहते हैं बदलाव कर दिया? तुमने बीस हजार करोड़ से कर्जा अठतीस हजार करोड़ रुपया कर दिया इस साल। और मैं ये बता रहा हूं सारे पंजाब को, सारे हिंदुस्तान को, जो कर्जा सरकार उठाती है ये तो लंबे हो जाएंगे, ये तो अपनी मौज करके दो दो सौ लैंड क्रूजरों में जो वीआईपी कल्चर चला रहे हैं ये ये तो निकल जाएंगे, वो पैसा पंजाब के लोग वापस देंगे। Indirect taxes, indirect taxes are almost seventy thousand crore.
हम्म।
वो पॉइंट वन परसेंट अमीर नहीं देता, चार सौ करोड़ है सिर्फ सेल्स टैक्स।
इस बार इन्होंने एक्स्ट्रा टैक्स भी नहीं लगाया पाजी।
और इनकम।
दो लाख चार हजार नौ सौ अट्ठारह करोड़ का बजट है, कोई टैक्स लगाया नहीं।
मैं कह रहा हूं कि सुनो, ठहरो ठहरो ठहरो, यही तो गेम है।
हम्म।
इनडायरेक्ट टैक्सेस, पेट्रोल पे टैक्स कितना बढ़ाया, एक्साइज ड्यूटी पे कितना बढ़ाया, रजिस्ट्रियों पे कितना बढ़ाया, नमक पे टैक्स, तेल पे टैक्स, ये कौन लेता है?
हम्म।
ये सरकार ही लेती है।
हम्म।
हजूरे वाला इलेक्शन के टाइम पे किसी चीज को कम कर देना, जैसे सेंटर की सरकार एमएसपी पचास रुपए बढ़ाती है एक साल में, ठीक है, लास्ट साल में शायद सौ बढ़ा देती है, और उधर से पेस्टिसाइड की कीमत और फर्टिलाइजर की कीमत चालीस परसेंट बढ़ा देती है, तो सौ रुपए जेब में डाले, चार सौ निकाल लिए, ये भी वही है।
हम्म। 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 हम्म।
अरे आप ये बताइए कि क्या आपने इनकम से लोगों का भला किया है? क्या आपने इनकम से सब्सिडियां दी हैं या आपने कर्जा उठा के सब्सिडी दी है? जितने भी सरकार के दिन गए हैं, कर्जा लिया जाता है कर्जा वापस करने के लिए और कर्जे से सरकार चलाने के लिए। अगर इनकम होती तो तमिलनाडु, महाराष्ट्र वैसे बजट होते पंजाब के तीन तीन लाख करोड़ के, चार चार लाख करोड़ के, और वो पैसे इनकम वाले पैसे माइनिंग से, शराब से, मैं उसके हक में नहीं हूं, लेकिन अगर आप बिकती है तो वो स्मगलिंग में क्यों जाए?
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
वो डिस्टिलरियों से ये डायरेक्ट पैसे क्यों ले? वो सरकार की जेब में क्यों ना आए?
हम्म।
वो पैसे पंजाब के रिसोर्सेज के सेंटर की स्कीम्स में डबल होते हैं और ये पैसे आधे भी नहीं रहते, कमर तोड़ते हैं।
हम्म।
ये है फर्क।
बार बार, बिल्कुल, बार बार खुद भगवंत मान और उनकी सरकार इस बात का दावा करती है कि हमारे यहाँ अगर कोई भ्रष्टाचारी मंत्री है, अधिकारी है, उस पर तुरंत से कार्रवाई होगी और होती है। हमने बहुत सारे मंत्री डिसमिस किए, बर्खास्त भी किया, उनको हटाया भी और उनके खिलाफ कार्रवाई भी की है।
ऐसा है कि सिंगापुर के प्राइम मिनिस्टर ली क्वान वू, राइट, उनको पूछा था कि करप्शन कैसे दूर होगी, तो उन्होंने ये कहा था कि I will punish people at the top. सबसे पहले चीफ मिनिस्टर को कटघरे में खड़ा करना चाहिए।
हम्म।
इसको पूछना चाहिए तीन हजार की जो ट्रॉली रेते की बाईस हजार की कैसे बिक रही है, बाहर से जो ट्राला उससे बाहर से जो रेत आता है हिमाचल से, उनसे गुंडा टैक्स क्यों लिया जा रहा है? ये जो माफिया चल रहा है, शराब की स्मगलिंग चल रही है, बाहर के सूबों से आती है, डिस्ट्रिक्ट के रेट्स अलग किए हुए हैं, फैक्ट्रियों से पैसा क्यों लिया जा रहा है, केबल से उगराही क्यों की जा रही है, और जिनको विजिलेंस का रोप भी दिखाते हैं, उगराही करते हैं दिल्ली में, किसी को पंद्रह करोड़ यहां मिलता है, पांच करोड़ वहां मिलता है। मुझे ये बताइए, केजरीवाल साहब ने मुझे जवाब दिया है शराब के घोटाले में?
हम्म।
जवाब ही नहीं है इनके पास। ये जवाब देंगे उन चीजों का जो जिनका पब्लिक वेलफेयर के साथ कोई सरोकार ही नहीं है।
हम्म।
इसे 200 बार बुलाया है और मैं ये पलट के ये नहीं कह सकता कि नवजोत सिद्धू इसको बधाई देने नहीं आया था, यही सब कुछ लेके गया था।
जी।
मैंने कहा छोटे भाई, जिस दिन तू ये करेगा हमारा सपना तूने पूरा कर दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता।
हम्म।
जो लोग इश्क करते हैं ना वो अनकंडीशनल होते हैं, उन्हें उन्हें नाम यश किसी औहदे के मोहताज नहीं होते, वो नगद नारायण के मोहताज नहीं होते।
हम्म। हम्म।
एक भी चीज नहीं की। आज तक ये माफिया चला रहा है, कर्जा बीस हजार से चालीस हजार करोड़ कर, कर दिया है, ना कोई नौकरियां हैं।
हम्म।
धरने कह रहा था धरने नहीं लगने दूंगा, सारा पंजाब धरनों के ऊपर है और रोज कुटाई करते हैं।
हम्म।
कहते थे पीपीए रद्द कर देंगे, सस्ती 24 घंटे बिजली देंगे। आज पंजाब जहां बाजार में बिजली दो रुपए तीन रुपए यूनिट मिलती है, नवजोत जी ये बाजार से पीक सीजन में उन्नीस रुपए इक्कीस रुपए बिजली ले रहे हैं।
जी। हम्म।
इन्होंने आज भी पीपीए रद्द नहीं की, लेकिन अपनी वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए किसी हद तक जाने के लिए तैयार है।
हम्म। बिल्कुल।
It's called bad economics.
चलिए शैरी बाजी, ये हमने बजट की बात की, लेकिन देखिए अब लोकसभा चुनाव आने वाले हैं और इंडिया गठबंधन के साथ आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का टाई हो चुका है। दिल्ली की मैं बात करूं, पंजाब के लिए बातचीत चल रही है, इस पर आपका क्या टेक है?
मेरा बड़ा सीधा सा सीधी सी राय है मेरी, जो मुद्दे स्टेट के हैं वो सेंटर के नहीं है।
हम्म।
अब सीधी सी बात, ना तो आम आदमी पार्टी सेंटर में पावर में है, ना ही कांग्रेस पावर में है। और अगर जवाबदेही बनाना है तो सेंटर में प्राइम मिनिस्टर की लड़ाई है, स्टेट के चीफ मिनिस्टर की लड़ाई नहीं है।
हम्म।
बहुत से ऐसे इंसिडेंट है जहां लोग इकट्ठे होते हैं बड़े दुश्मन को मारने के लिए, जिसने डेमोक्रेसी का अस्तित्व खत्म कर दिया है।
हम्म। हम्म।
जितने बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं वो गुलाम बन गए हैं, कठपुतलियां बन गई हैं, ना नौकरियां हैं इस देश में।
हम्म।
दो, दो, दो करोड़ नौकरी।
हाँ।
अगर, अगर, अगर हम भगवान राम की बात करते हैं, मर्यादा पुरुषोत्तम राम की बात करते हैं, मेरी मां हिंदू थी, मैं उनको सबसे ज्यादा मानता हूं।
हाँ।
राम का मतलब है उजाला, उजाला पक्षपात नहीं करता है, बिल्कुल पक्षपात नहीं करता है।
हम्म।
तो फिर रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। जिस भगवान राम ने चौदह साल अपने पिता की वचनबद्धता के लिए वनवास काटा, कहां है वो दो करोड़ नौकरी, कहां है वो पंद्रह लाख रुपया, कहां है किसानों की इनकम डबल?
ठीक है, अब आपने
ये मुद्दे हैं, ये मुद्दे हैं सेंटर के।
हम्म।
नंबर दो, दी फेडरल स्ट्रक्चर, हमारे एग्रीकल्चर के ऊपर कमर्शियल लॉ बना दिए, डैम्स हमारी उनकी मैनेजमेंट आपने तय कर ली। चंडीगढ़ कहा दस साल के बाद हरियाणा अपना कैपिटल बनाएगा, हमारे गांव उजाड़ के चंडीगढ़ बनाया, आज तक साठ चालीस की मैनेजमेंट भी नहीं की इन्होंने, इन्होंने हमें।
हम्म।
ठीक है, मुझे बताइए, आज लॉ एंड ऑर्डर का इश्यू सबसे बड़ा है। तीस किलोमीटर बीएसएफ खड़ी है। मैं पूछता हूँ, क्या सेंटर का फ़र्ज़ नहीं है? बहत्तर हज़ार करोड़ रुपए कर्जा माफ़ किया सरदार मनमोहन सिंह ने, राइट?
हम्म।
मुझे बताइए कि सेंटर की सरकार ने कितना कर्जा माफ़ किया किसानों का?
ठीक है।
हाँ, कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग, बंधुआ मजदूर बनाने हैं क्या? जहाँ जहाँ कॉन्ट्रैक्ट,
हम्म, शहरी बाजी, यानी एक सीधी सी बात है, एक सीधी सी बात है कि सेंटर की मोदी सरकार के साथ लड़ाई है और उसमें अगर आपको आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन कर, करना पड़े तो उसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन यही बात अगर आप पंजाब में लेकर आते हैं तो फिर उसके बाद आपकी अलग है।
बिल्कुल दो राय नहीं, आप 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 सेंटर से लड़ाई लड़िए, लेकिन जब आपने स्टेट के चीफ मिनिस्टर की लड़ाई लड़नी है तो आप अपनी महत्वाकांक्षाएँ लेके लोगों के पास जाइए, लेकिन एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनना चाहिए भाई।
हम्म ठीक है।
उस कॉमन मिनिमम प्रोग्राम का क्या सरोकार है स्टेट से?
हम्म
आप स्टेट के लिए क्या डिमांड करेंगे?
हम्म
आपको यही नहीं पता, then you are a zombie.
हम्म
फिर आपको यही नहीं पता आप जा किधर रहे हो। You have to actually have a program, और वो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम मुझे लगता है राहुल जी ज़रूर बनाए।
ठीक है, यानी सेंटर के मुद्दे अलग और स्टेट के अलग, आप चाह रहे हैं कि दोनों को अलग अलग रख के देखना चाहिए।
बिल्कुल, क्योंकि ये प्राइम मिनिस्टर बनाने की लड़ाई है, चीफ मिनिस्टर बनाने की नहीं है।
ठीक है। हम्म अभी आपने कुछ देर पहले किसानों का भी जिक्र किया था। अब ये देखिए दूसरी बार है जब किसान दहलीज पर बैठा है, शंभू बॉर्डर पर किसान बैठा हुआ है इतने समय से, कि आपको क्या लग रहा है कि किस तरह का डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है?
जी देखिए देखिए मैं आपको समझाता हूँ डिस्क्रिमिनेशन क्या है। डीजल की कीमत उन्नीस सौ बानवे में पाँच रुपए थी, आज नब्बे, कितने गुना बढ़ गया जी?
हम्म
सोलह सत्रह गुना।
हम्म
ठीक है, आम प्रोफेसर की तनख्वाह 500 गुना, 700 गुना, इंप्लॉइज टीए डीए लेके 700 गुना, 600 गुना, किसान की एमएसपी पाँच गुना बढ़ी, अब छह गुना कर लो।
हम्म हम्म
मुझे बताओ, cost of production is directly proportional to the rise of petrol and diesel, right?
हम्म
तो मुझे आप बताइए कि उसकी जो कॉस्ट ऑफ़ प्रोडक्शन है वो तो चली गई पंद्रह गुना ऊपर, है जी, तो उसको तो टीएडीए नहीं मिलता।
हम्म
तो कॉस्ट ऑफ़ प्रोडक्शन पंद्रह गुना, उसकी प्रोडक्टिविटी नीचे आ रही है। आपने पेस्टिसाइड पे लगा दिया, जहरीला भोजन, हमारे जो ग्राउंड के वाटर लेवल हैं वो डेंजर जोन से नीचे चले गए हैं।
हम्म हम्म
आप हमें डाइवर्सिफिकेशन का मौका दीजिए। अरे भाई, जब आपने ग्रीन
सर लेकिन यही तो बात पाजी, यही तो बात प्रपोजल लेकर गए थे ना पीयूष गोयल और उनकी पूरी टीम, यही बात प्रपोजल लेकर गए थे कि डाइवर्सिफिकेशन की बात।
कहां कहां ठहरो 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 मोहतरम,
जी।
ठहरो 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 ठहरो, वो डाइवर्सिफिकेशन की प्रपोजल थी, कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग के द्वारा बंधुआ मजदूर बनाने की नहीं थी।
हम्म
ये भगवंत मान बिचौलिया नहीं है, ये is a pawn of the central government, डरा हुआ पिद्दू, रबड़ का गुड्डा, रिमोट कंट्रोल चीफ मिनिस्टर है, जैसे कैप्टन अमरिंदर सिंह था, डरता है ये सेंटर से, समझे? इसलिए सेंटर की भी बल्ले बल्ले, मेरी भी बल्ले बल्ले।
हम्म
मतलब कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग पे ये तो रिजेक्ट किया हुआ तीसरा कानून है।
हम्म
जब हमने इनको रिजेक्ट कर दिया था विधानसभा में, तब इन्होंने ये मंडियों का कर, कानून नोटिफाई करके रखा जब तक तीन ब्लैक लॉ रिपील नहीं हुए दिल्ली में।
फिर ये कहता है मैं तेईस फसलों पे एमएसपी दे दूंगा।
हम्म।
इतना बेअकल चीफ मिनिस्टर कभी देखा है आपने? बुद्धि घास चरने गई हुई है। फिर कहता है बोनस पच्चीस हजार देंगे दिल्ली के तौर पे, फिर कहता है सरपंचों को पच्चीस हजार देंगे, पंचों को दस हजार देंगे। वो चलने की ताकत नहीं, नाम मजबूत खां, पल्ले फूटी कौड़ी नहीं तेरे, नाम करोड़ी मल।
हम्म।
ये कहां का इंसाफ है गुरु? हैं? आंख के अंधे, नाम नयन सुख, तो कैसे दे देगा तेईस फसलों पे MSP? The only way forward is no contract farming.
हम्म।
ये कहें कि भैया ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम पे पीडीएस के लिए पंजाब ने गरीबों के लिए हमारे सारे देश का पेट भरा।
हम्म।
आज मध्य प्रदेश बारह सौ की कनक बना रहा है तो आपको हमारी जरूरत नहीं तो उठा के फेंक दोगे? पंजाब ढाल है, सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन है हमारी।
हम्म।
जब जंगें लड़ी गई, जब फ्रीडम फाइट की लड़ाई हुई, देखिए आप कितनी कुर्बानी है।
जी।
तो आज आप हमारा ख्याल नहीं रखोगे? ख्याल रखने का तरीका क्या है कि भाई हम ये जो राइस ग्रोइंग चीज है इसको कम करेंगे, क्योंकि एक किलो राइस के पीछे पांच हजार लीटर पानी जाया जाता है।
हम्म।
कर्जा लेके ट्यूबवेल लगाते हैं, ट्यूबवेल के कर्जे के ऊपर फिर कर्जा, और हमारा वाटर टेबल नीचे जा रहा है। आप कहेंगे भी मूंग की दाल और जो <clears throat> ये कुकिंग ऑयल है, इसके जो सीड्स हैं एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ के भारत इंपोर्ट करता है।
बिल्कुल। हम्म।
आप कहें जी कि पंजाब को ये दो तीन एसेंशियल्स की, जैसे खड़गे साहब ने कहा, हम गारंटी देते हैं, आप राइस से पीछे हटिए और जोन्स बनाइए, मूंगी उगाइए, ठीक है, मूंगी के साथ आप ये उगाइए ऑयल सीड्स जैसे हरियाणा।
हम्म। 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 जी।
और फिर, फिर आप सबसे बड़ी चीज है डिविडेंड्स होती है कि भाई आप ओट ब्रांड बनाएं, छोटी छोटी फैक्ट्रियां लगाएं, किसानों को कोल्ड स्टोरेज दें।
हाँ। हम्म। हम्म।
किसान, आप सुनिए ध्यान से, पांच रुपए का टमाटर बेचता है because it's a perishable commodity. वो पांच रुपए का टमाटर शाम को परचून की दुकान पे पच्चीस का बिकता है।
जी।
फिर वो अडानी साहब जैसे बड़े लोगों के कोल्ड स्टोरेज में चला जाता है। उसी किसान ने जैसे उसे पांच रुपए का मिट्टी नाल मिट्टी होके पांच रुपये का उन्हें प्रोड्यूस किया है, वो तीन महीने बाद उसी टमाटर को साठ रुपए का खरीदता है। ये मूल राय है। कोई दुनिया में ऐसा बंदा देखा है जिसकी अपनी उपज हो और प्राइस कोई और फिक्स करे? दुनिया में देखा है?
जी।
ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग जब तय की थी तो ये कहा गया था कि चुने हुए नाम नुमाइंदे हैं जो इंटरफेयर नहीं कर सकते, डीसी तुम्हारा सरपरस्त होगा, तुम कानून के दरवाजे भी नहीं खटखटा सकते।
हाँ। हम्म।
यदि कोई डिस्क्रिपेंसी है तो हमारे प्यादे डेप्यूटी कमिश्नर के पास जाइए और अपने मसले सुलझाइए। जंतर मंतर पे ये प्रोटेस्ट हुआ था। भगवंत मान साहब इतना सेंटर के नीचे दब गए हैं कि हमारी जुरिस्ट, मतलब जो हमारी कस्टडी जिसको कहते हैं सॉवरेनिटी है हमारे पंजाब की धरती के ऊपर आज आज उसका पोस्टमार्टम हुआ है शुभकरण का, उसमें से मेटल बुलेट निकला है सिर में से।
जी। हम्म।
इंटेंट भी है, मोटिव भी है, डराने की धमकाने की।
जी।
हमारी टेरिटरी में ममता बनर्जी ने सीबीआई को अंदर दे दिया था जब वो बंगाल गई थी।
हम्म।
ये सिद्धारमैया साहब सारे चुने हुए नुमाइंदे लेके वहां बैठे थे जंतर मंतर पे।
हम्म।
हम कैप्टन अमरिंदर सिंह के साथ वहां जाके प्रोटेस्ट करके आए थे, मेरा भाषण सुनना। ये क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है?
हम्म।
ये रबड़ का गुड्डा बन के कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की तरफ ले जा रहा है, हमें गुलामी की तरफ ले जा रहा है और हमारे बंदे ही टेरिटरी में मरवा रहा है।
ठीक है। हम्म। यानी आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं किसान मुद्दे को लेकर टाई अप है बिटवीन सेंटर एंड स्टेट।
मैं कहता हूं किसान एक भैया सेंटर बढ़े आगे है यार, कोई कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग नहीं, हम कोऑपरेटिव बनाएं।
हम्म। कोऑपरेटिव
कोऑपरेटिव में छोटा किसान और बड़ा किसान, यही मैं एडवोकेट करता रहा हूं।
जी।
मानोगे नहीं, ये भगवंत मान साहब, हाँ जी, ये इनसे आज तक एग्रीकल्चर की पॉलिसी नहीं, पिछले पचास साल में प्रोडक्टिविटी की को कैसे बढ़ाना है जो कम हो रही है, उसकी पॉलिसी नहीं बना सके।
हम्म।
मैं रोता रहा, इस्तीफे देता रहा, लड़ता रहा अपनी सरकारों के खिलाफ, इनके खिलाफ।
हम्म। पर अब रास्ता तो शरीफ हाजी यही है ना कि अब आप भी चुनाव में जाएं।
इन तीन चीफ मिनिस्टर। देखिए मेरी बात सुनिए, मैं चुनाव में जरूर जाऊंगा, लेकिन असेंबली के जमीन से जुड़ के।
हम्म।
अगर मुझे
यानी एक बात साफ है कि आप लोकसभा चुनावों में नहीं जाना चाहते।
एक मैं जवाब देता हूं, आपने कोई बंदा देखा है जिसने छह साल की राज्यसभा छोड़ी?
हम्म।
आपने कोई बंदा देखा हो जो उल्टी हवाओं में सरदार मनमोहन सिंह की वेव में तीन बार इलेक्शन जीता हो?
हम्म।
आज बीजेपी के दो मिनिस्टर पंद्रह परसेंट वोट कम होने से वहां अमृतसर में तीन बार हार चुके।
हम्म। हम्म।
आपने कोई बंदा देखा जिसने कहा हो मैं एमपी नहीं लड़ूंगा लेकिन गुरु का घर नहीं छोड़ूंगा?
हम्म।
एमपी गिरी उस टाइम छोड़ी जब मोदी साहब की वेव थी, गधे भी जीत गए। वहां हिंदुस्तान का फाइनेंस मिनिस्टर आया, बोला हराया, बोला लाओ सिद्धू को। उस टाइम भी मैं ये कहता था, वो मुझे कहते थे, मेरे गुरु समान थे, वो मुझे कहते थे अकाली दल तुझे जिताता है। मैं कहता था सर गलतफहमी है, इनको मैं जिताता हूं अपनी क्रेडिबिलिटी से, समझे?
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद कितनी सीटें मिली अकाली दल को और कितनी मिली?
पर शरीफ हाजी देखिए, जब हम, जब आप, जब आप विधानसभा चुनाव लड़ रहे थे, आपके हलके की जनता से जब मेरी मुलाकात हुई थी, वहां सबसे बड़ा आ, लोग यही कह रहे थे, देखिए आपके सामने मजीठिया इसीलिए आए थे क्योंकि आपको चैलेंज कर रहे थे, लोगों का यही कहना था कि
नहीं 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 नहीं, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत। मजीठिया की कॉन्स्टिट्यूएंसी है मजीठा, ठीक है?
हम्म, हम्म,
वो इसलिए आए थे कि नवजोत सिंह सिद्धू को चीफ मिनिस्टर मत बनने देना, ये सबके बाजार बंद कर दे, ठीक है?
हम्म, हम्म।
मुझे एक बात बताइए आप,
यही तो मैं कह रही हूं ना आपको, यही तो कह रही हूं। और अब वही हुआ कि देखिए वो आप दोनों हार गए, जीवन जोत वहां से जीत गई। अब यही देखिए आपके हलके की जनता चाहती है कि आप एक ओहदे पर बैठे, ताकि ताकि उनका, देखिए आपका सीधा सा मकसद है पंजाब ग्रो हो, पंजाब की तरक्की हो, पंजाब की प्रगति हो, और उसमें आप सियासतदान भी हैं, उसमें अगर आप चुनाव भी लड़ते हैं जाके, अगर आप सेंटर में भी बैठते हैं तो आवाज आपसे बढ़िया कोई बुलंद कर ही नहीं सकता पंजाब की।
नहीं जीवन, देखिए मोहतरमा, मैंने तीन बार एमपी बना हूं, हमारे deputy chief minister Sukhbir Singh Badal साहब थे, छब्बीस सौ करोड़ का अनाउंसमेंट करके आए थे वहां, वो सेंटर के पैसों का, सिद्धू बीच में बैठा नहीं था।
हम्म। हम्म।
कनाडा का प्रधानमंत्री आया, मैं और डॉक्टर रतन सिंह अजनाला को गुरुद्वारे के बाहर खड़ा कर दिया, कह रहा है फोटो अच्छी आएगी इनकी। हैं ये है, सेंटर में जाके क्या कर लेंगे हम, मुझे समझा तो दो।
हम्म।
हाँ, अगर यहां पे प्रोजेक्शन ठीक होती, अगर नवजोत सिंह सिद्धू, मैं कहना हूं कुछ नहीं है नवजोत सिंह सिद्धू, दो, दो कौड़ी क्या मत समझो, एजेंडे पे बहस करो ना।
हम्म। हम्म।
यदि किसी के पास पंजाब को इस दलदल, हर बंदा एक दूसरे को गालियां निकालने में लगा है, एक दूसरे को नीचा दिखाने में लगा है, एक दूसरे की पगड़ी उतारने में लगा है, एक दूसरे के ऐब निकालने में लगा है, कोई ये बताता है कि किस तरह से पंजाब को इस दलदल से, कर्जे, कर्जे के दलदल से निकालना है?
हम्म। हम्म। आप पॉलिसीज के साथ ला रहे हैं ना, लास्ट टाइम भी आपसे जब मेरी बात हुई थी आप बिल्कुल पॉलिसीज के साथ रेडी थे।
मैं, मैं फिर तो फिर मैं कहता हूं कि अगर आपके पास बेहतर है, नहीं नहीं, मैं यही कहता हूं पॉलिसी ड्रिवन पॉलिसी, क्योंकि पॉलिसी सबके लिए होगी, पॉलिसी के साथ बजटरी एलोकेशन है, ये झूठ बेच के आए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
मैं हमेशा से कहता आया हूं कि भैया अगर तुम्हारे पास कोई बेटर रोड मैप है, मैं तुम्हारे पीछे चलूंगा, लेकिन अगर तुम्हारे पल्ले कुछ नहीं, हाँ,
हम्म। किसके पास अच्छा रोड मैप है, आपको क्या लग रहा है किसके पास अच्छा रोड मैप है?
कोई रोड मैप की बात ही नहीं करता, अच्छा बुरा तो छोड़ दीजिए।
आपकी अपनी पार्टी में होती है इसकी बात?
मैं कहता हूं मेरी पार्टी में राहुल जी के साथ मैंने बात की थी, वो हमने पेश करना था, फिर एंड में आके चरणजीत सिंह चन्नी साहब को अनाउंस कर दिया।
हम्म। हम्म।
उन्होंने पिछले पंद्रह दिन में जो कुछ कहना था अपने हिसाब से कहा, मैंने तो कैंपेन ही नहीं की।
हम्म। हम्म।
कैप्टन अमरिंदर सिंह के लिए छब्बीस, छप्पन सीटों पे गया था चौवन जी, नहीं, नहीं, तो लोग ये कहते हैं कि भाई अगर तू प्रोजेक्ट ही नहीं होता, जैसे कैप्टन अमरिंदर सिंह से साथ लड़ता रहा है, वैसे, वैसे ही चरण-, चरणजीत सिंह।
हम्म। अभी आपकी हाल फिलहाल में प्रियंका जी से भी मुलाकात हुई है, राहुल जी की बात आप कह रहे हैं कि वही आगे ले जा सकते हैं, वही पॉलिसीज आपकी दी हुई पॉलिसीज पर आगे वो भी काम कर सकते हैं प्रा-, पंजाब की प्रगति के लिए, तो जाहिर सी बात है कि चर्चा तो इसको लेकर होती होगी।
देखिए एक बात समझ लीजिए, मेरी एक रेनबो भगवान की कृपा से बनी, cricket, commentary, television shows, motivational talks, aaj tak NDTV, उनके ऊपर बहुत कुछ ऐसा, Bigg Boss, Great Indian Laughter Challenge, ये सात रंग मुझे प-, परमात्मा ने दिए, लेकिन वहां मेरा अपना दम, मेरी अपना शौर्य, मेरा अपना बल काम आता था।
हम्म। हम्म।
लेकिन पॉलिटिक्स में पांच को पचास कर देते हैं, पचास को पांच सौ कर देते हैं, पांच सौ को कई बार सौ कर देते हैं।
हम्म।
तो यहां लड़ाई बड़ी डिफरेंट किस्म की है, यहां तुम्हारा अपना मेरिट काउंट नहीं करता।
हम्म।
यहां <laughs> अब मैं क्या कहूं कि यहां बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो शायद हाईकमांड समझेगी।
बिल्कुल।
मैं तो वचनबद्ध हूं।
ठीक है। अच्छा,
कोई सौ दूर में टट्टू उड़ाए, नवजोत सिंह सिद्धू किसी भी एक वचन से फिरा नहीं। इसके तो मैंने 200 गिना दिए ना, 200 गिना के भी ये भगौड़ा है, कभी मेरे से बहस करने नहीं आएगा, क्योंकि इसको पता है नंगा करके खड़ा कर दूंगा।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, अभी पिछले दिनों एक हवा शरीबाजी और उठ रही थी कि शायद आप पाला बदल सकते हैं, बीजेपी के साथ जा सकते हैं।
दुनिया मेरी अफवाहों का धुआं वहीं से उठता है जहां मेरे नाम से आग लग जाती
हम्म तो क्या ऑप्शंस हैं?
है। <laughs> एक रघुकुल रीत सदा चली आई, ये तो नहीं निभा सकते।
हम्म
रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन ना जाए। मां हिंदू, बाप स्टोन सिख, फाड़ के देख लो मेरे खून में, क्या मैं हिंदू हूं या सिख हूं?
हम्म
पंजाब ना हिंदू ना मुसलमान, पंजाब जीवे गुरां दे नाम। वही
जहां तक मुझे याद है आपका वचन और आप वचनबद्ध केवल और केवल पंजाब के लिए हैं, और मुझे लग रहा है कि जो पंजाब की भलाई चाहेगा शायद आप उधर ही जाएंगे।
मैं कहता हूं, मैं एक स्टोरी के साथ एंड कर सकता हूं।
हम्म
बाबा फरीद एक बार दूध लेने गए, एक छोटी सी लड़की बैठी थी सत्रह अठारह साल की। वो कहे बाबा ਕਿੰਨੇ ਆਨੇ ਦਾ? ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਆਨੇ ਦਾ ਪਾ ਦੇ। फिर दो आने ਦਾ ਹੋਰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਆ, दो आने ਦਾ। फिर कोई और आया, वो एक आने का। एक खूबसूरत नौजवान आया, वो लड़की के सामने खड़ा हुआ, कुछ बोला नहीं, बस मुस्कुराया। मुस्कुरा के उसने यूं अपना कनस्तर आगे रखा, लड़की ने सारे का सारा दूध ठाए अंदर मारा। ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਕੁੜੀਏ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਆਨੇ ਦਾ ਦਿੰਦੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਦੋ ਆਨੇ ਦਾ ਦਿੰਨੀ ਹੈ, ਆਹ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਕਹਿੰਦੀ ਬਾਬਾ ਜਿੱਥੇ ਸੱਚਾ ਇਸ਼ਕ ਹੋਵੇ ਨਾ, जहां सच्चा इश्क होता है वहां गिनती मिनती नहीं होती और नफा नुकसान नहीं होता।
हम्म हम्म
सिद्धू पंजाब के लिए अगर नींव में भी चुना जाए ना तो खुशकिस्मत समझेगा अपने आप को। स्वतंत्रता सेनानी का बेटा हूं और इतना समझता हूं कि जब भी कोई बिल्डिंग में बेटा पैदा होता है ना, तो वो नींव कहती है यार अगर अच्छा निकला तो तोड़ के दोबारा बनाएगा और अगर बुरा निकला तो गल जाएंगे।
हम्म
इन नींवों को गलने नहीं देगा नवजोत सिंह सिद्धू।
हम्म
पहरेदारी करेगा तीन करोड़ पंजाबियों की, बदले में चाहिए ही कुछ नहीं। यही इश्क है।
जी, क्या अप्रोच किया है बीजेपी ने आपको?
मैं कहता हूं किसी में दम ही नहीं,
हम्म ठीक है।
जिसका बिका, बिकाऊ जमीर नहीं होता ना, उसके पास नहीं।
हम्म अच्छा, हम लोकसभा चुनावों में आपको कहां देखेंगे ये बताइए, कहां हमारी मुलाकात आगे होगी?
हाँ जी,
पंजाब में मैं पहुंचूंगी, पंजाब में हम और आप कहां मिलने वाले हैं?
हाँ, मैं ये, मैं आपको ये जरूर, मैं आपको ये बता सकता हूं कि अप्रोच किसने किया,
हम्म
अगर सुनने के लिए आपके पास वक्त है।
बताइए बताइए।
भगवंत मान साहब आए थे मेरे पास, बिल्कुल। अगर वो कहें मैं जगह भी बता दूंगा, वो पूछेंगे नहीं, नहीं तो वो उनको गुरुद्वारे चढ़े और मुझे उन्होंने उसकी पीठ सुनती। उन्होंने मुझे कहा कि ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਡਿਪਟੀ ਬਣਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਜੇ ਕਾਂਗਰਸ ਚ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰ।
ਤੇ ਜੇ ਤੂੰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਜਾਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਡਿਪਟੀ ਬਣਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ।
क्या बात है। हम्म।
मैंने उसको कहा कि नवजोत सिद्धू राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को वचनबद्ध है, ये मुमकिन नहीं।
हम्म।
अगर आप आना चाहते हो छोटे भाई, वेलकम, दिल्ली जाके भाई से बात करो,
जी।
ठीक है। तो भाई को मिलना, ये उसके बाद मैंने उससे बात नहीं की। उनको गुरुद्वारे चढ़े चल ते पूछो कि की सिद्धू का जमीर बिकाऊ है?
हम्म।
हुँ? किसी को कुछ कहता है, किसी को कुछ कहता है। ये स्वतंत्रता सेनानी सरदार भगवंत सिंह सिद्धू का बेटा है, ये इस धरती का सच्चा सपूत है।
जी।
वो कौन थे जिन्होंने बंद बंद कटवाए, हम्म? खोपड़ियां ਲਹਾਈਆਂ, ਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਚਿਰਵਾਏ ਗਏ। मेरा गुरु चालीस के साथ चार लाख के आगे लड़ा, क्या उसकी संतान उससे प्रेरणा नहीं लेगी? सिद्धू नहीं बिकेगा, सिद्धू नहीं झुकेगा।
हम्म।
सिद्धू का जमीर जागता है, जागता ही रहे।